दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये वाला सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर में दिख रहा होगा। एक बार आपने इसको सब्सक्राइब कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके हिसाब से आप अपनी नोटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Kerala Gold Scam के बारे में। आप इसको Kerala स्मगलिंग स्कैम भी कह सकते हैं, क्योंकि रिसेंटली देखा गया है कि यूएई से कुछ गोल्ड को स्मगल किया जा रहा था kerala के अंदर। Kerala के अंदर स्पेसिफिकली मैं बताऊं तो तिरुवनंतपुरम के अंदर यहां पर स्मगलिंग की जा रही थी, जिसको कस्टम डिपार्टमेंट ने रिसेंटली पकड़ लिया है। अब इसका जो पूरा लिंक है दोस्तों, इसको डायरेक्टली जोड़ा जा रहा है सीएम ऑफिस के साथ। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि जो सीएम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं उनको ऑलरेडी वन एक साल के लिए यहां पर लीव पर भेजा जा चुका है। तो ये पूरा मामला है क्या, बेसिकली Kerala Gold Scam है क्या, क्योंकि kerala के अंदर काफ़ी ज़्यादा इसकी चर्चा चल रही है, इन सब के बारे में जानेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर मिल जाएगी। प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। ध्यान रखिएगा इसमें थर्टी सेवन थाउजेंड से ज़्यादा मेंबर्स हैं, यही वाला चैनल ज्वाइन करिएगा। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि कई सारे यहां पर रिसेंटली न्यूज आर्टिकल सामने आए थे। Kerala gold scam claims first scalp CM principal secretary. तो डायरेक्टली इसका जो इल्जाम है कहीं ना कहीं सीएम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी पर लगाया जा रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर जो लाइव मिंट है उन्होंने तो इसके ऊपर काफी बड़ा एक रिपोर्टिंग भी की थी और आप इसकी हेडलाइन देख सकते हो, Kerala gold smuggling case, state government facing political heat. तो यहां पर सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये गोल्ड स्कैम है क्या बेसिकली। तो यहां पर क्या हुआ है कि इसी रविवार को, जो संडे आपका अभी बीता है दो तीन दिन पहले, यहां पर कस्टम और प्रिवेंटिव डिपार्टमेंट ने करीब 30 केजी के गोल्ड को सीज किया है, जिसकी वर्थ करीब 15 करोड़ बताई जा रही है। अब आपको पता होगा कि kerala के अंदर बहुत सारे जो नागरिक हैं वो यूएई काम करने जाते हैं। तो जो यूनाइटेड अरब एमिरेट्स हैं उन्होंने एक अपना काउंसलेट भी खोल रखा है तिरुवनंतपुरम के अंदर। तो क्या हुआ है कि यूएई से कुछ कंसाइनमेंट भेजा गया था तिरुवनंतपुरम में, ठीक है, और इस कंसाइनमेंट के अंदर करीब 30 केजी गोल्ड को छुपाया गया था, ठीक है, और जिसकी वर्थ मैंने आपको बताया 15 करोड़ है। तो यहां पर यह छुपाया गया था। जब ये तिरुवनंतपुरम पहुंचा, ये कंसाइनमेंट पहुंचा बेसिकली, तो यहां पर कस्टम डिपार्टमेंट ने पकड़ लिया कि इसके अंदर गोल्ड छुपाया गया है। मैं आपको बता दूं कि ये जो कंसाइनमेंट था, यहां पर ऐसा अंदाजा लगाया जा रहा था कि हाउस होल्ड आइटम्स हैं, जैसे कि डोर लॉक हो गया, pipe, car tyre pump, speaker, इस तरह के आइटम्स उसमें रखे हुए थे और इन सभी चीजों के अंदर बेसिकली गोल्ड को छुपाया गया था ताकि यहां पर कस्टम डिपार्टमेंट को पता ना चल पाए। अब मैं आपको बता दूं कि जब भी इस तरह के काउंसलेट का मामला आता है तो काउंसलेट के केस में यहाँ पर जो कस्टम डिपार्टमेंट है वो डायरेक्टली कार्रवाई नहीं कर सकती। इसलिए सबसे पहले उन्होंने क्या किया कि जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स है उनसे परमिशन मांगी, पहले ही परमिशन ले लिया उनसे, क्योंकि यहाँ पर आपको पता होगा कि जो डिप्लोमेटिक मिशंस होते हैं उनको वियना कन्वेंशन के अंदर इम्यूनिटी प्राप्त होती है। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया, जो कस्टम डिपार्टमेंट है उन्होंने जो यूएई की काउंसलेट है उनसे कॉन्टैक्ट किया और उनके ऑफिसर्स को बुलाया और उनके सामने ये कंसाइनमेंट को ओपन किया गया और ये कंसाइनमेंट को दिखाया गया, देखिए इसके अंदर गोल्ड छुपाए गए हैं। अब यहां पर बात आती है कि क्या इसके अंदर यूएई की काउंसलेट डायरेक्टली जिम्मेदार है। देखिए क्या होता है कि जब भी इस तरह की स्मगलिंग की जाती है तो जो काउंसलेट के अंदर बड़े ऑफिसर्स होते हैं उनके, उनको डायरेक्टली एड्रेस नहीं किया जाता है, क्योंकि जब ये कंसाइनमेंट यूएई से चला और तिरुवनंतपुरम पहुंचा तो यहां पर किसी ना किसी के नाम पर तो होगा, उस काउंसलेट के अंदर कोई व्यक्ति होगा जिसके नाम पर यह एड्रेस किया गया होगा, तो किसी बड़े व्यक्ति के ऊपर यहां पर एड्रेस नहीं किया गया। एक, एक लोअर लेवल के ऑफिसर हैं दैट इज सरित, ठीक है, उनके नाम से ये पर्टिकुलर कंसाइनमेंट आया था। और इसको देखते हुए यहां पर यूएई की एम्बेसी ने भी यहां पर एक स्टेटमेंट जारी की और उन्होंने कंडेम किया इस चीज को कि उनके एक लोअर लेवल के ऑफिसर के द्वारा यहां पर मिसयूज किया गया है डिप्लोमेटिक चैनल्स को, और इसको पूरी तरह से वो कंडेम करते हैं। और यहां पर जो डिप्लोमेटिक स्टाफ हैं यूएई के वो डायरेक्टली इसके अंदर शामिल नहीं है, ऐसा यूएई एम्बेसी के द्वारा ऑलरेडी कहा जा चुका है। तो सबसे पहले तो दोस्तों आप यहां पर ये पर्टिकुलर नाम याद रखिएगा, that is Sarith. Sarith basically मैं आपको बता दूं ये फॉर्मर पब्लिक रिलेशन ऑफिसर रह चुके हैं यूएई के काउंसलेट के अंदर। तो ये एक छोटे लेवल के ऑफिसर थे, तो क्या किया उन्होंने अपने खुद के नाम पर यहां पर मंगा लिया, ठीक है, इस पर्टिकुलर कंसाइनमेंट को। और उनको लगा, सरित को लगा कि जो कस्टम डिपार्टमेंट है क्योंकि ये डायरेक्टली काउंसलेट से रिलेट करता है तो इसकी चेकिंग नहीं की जाएगी, लेकिन यहां पर कहीं ना कहीं कस्टम डिपार्टमेंट को पहले से ही पता चल गया था कि इस पर्टिकुलर कंसाइनमेंट के अंदर गोल्ड को छुपाया गया है और फाइनली ये पूरा स्कैम सामने आ गया। तो ये सरित नाम आप याद रखिएगा। अब क्यों? क्योंकि मैं आपको अब बताता हूं कि इसका डायरेक्टली जो लिंक है वो सीएम के ऑफिस से क्यों जोड़ा जा रहा है। अब आप देखिए जो कस्टम डिपार्टमेंट है उन्होंने अक्यूज किया है एक पर्टिकुलर वुमेन के ऊपर, दैट इज जिनका नाम है swapna suresh, ठीक है। यहां पर जो मास्टर ब्रेन बताया जा रहा है बिहाइंड दिस पूरे गोल्ड स्कैम के अंदर, ये पर्टिकुलर नाम आता है swapna suresh का। अब swapna suresh का नाम क्यों आया? क्योंकि ये जो, जो लोअर लेवल का ऑफिसर था सरित, उसने यहां पर कन्फेस किया है कि swapna suresh यहां पर डायरेक्टली इस क्राइम के अंदर शामिल है, मतलब कहीं ना कहीं उनके साथ मिली भगत करके ये पूरे स्कैम को यहां पर लाया गया है। तो अब यहां पर बात आती है कि ये swapna suresh कौन है। तो मैं बता दूं कि kerala राज्य के अंदर, kerala स्टेट के अंदर एक जो मिनिस्ट्री है जिसका नाम है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री, इनके द्वारा कई सारे प्रोजेक्ट्स चलाए जाते हैं, कई सारे प्रोग्राम चलाए जाते हैं। उसमें से एक पर्टिकुलर प्रोग्राम है, आप देख सकते हो, Kerala state information technology infrastructure limited. इसके अंदर बेसिकली यहां पर एज अ कंसल्टेंट अपॉइंट कर दिया गया, मतलब कि आईटी मिनिस्ट्री के अंदर एक पर्टिकुलर ऑफिस के अंदर यहां पर swapna suresh को डायरेक्टली एज अ कंसल्टेंट यहां पर अपॉइंट कर दिया गया था राज्य सरकार के द्वारा। और यहाँ पर अब इसका डायरेक्टली लिंक सीएम ऑफिस से इसलिए जुड़ता है क्योंकि ये जो आईटी मिनिस्ट्री है वो डायरेक्टली आती है आपकी चीफ मिनिस्टर के अंडर। मतलब कि जो चीफ मिनिस्टर हैं pinarayi vijayan साहब, उन्होंने उनका जो कार्य जो कार्यभार है उन्होंने आईटी मिनिस्ट्री का भी संभाल रखा है। इसलिए कहीं ना कहीं यहाँ पर जो अपोजिशन है वो डायरेक्टली इसके ऊपर इल्जाम लगा रही है सीएम ऑफिस से। और यहाँ पर एक और चीज़ मैं बता दूं, जैसे ही ये पूरा स्कैम सामने आया और जो swapna suresh यहाँ पर उनको उनका जो कॉन्ट्रैक्ट था राज्य सरकार के साथ उसको तुरंत टर्मिनेट भी कर दिया गया और इस समय वो ऑलरेडी रन पर है। मतलब कि यहाँ पर पुलिस इनको ढूंढने की कोशिश कर रही है। और क्या हुआ, जैसे ही ये पूरा आ, मामला सामने आता है मीडिया के अंदर इस तरह की तस्वीर सामने आ गई। आप पीछे दो वुमेन देख सकते हो, यही है swapna suresh, और यहाँ पर इस तरह की तस्वीर सामने बेसिकली आने लग गई और डायरेक्टली इसको सीएम ऑफिस के साथ लिंक करना पड़ गया। अब एक और क्वेश्चन आता है कि आखिरकार प्रिंसिपल सेक्रेटरी को क्यों क्विट करना पड़ा। अब मैं बता दूं कि जिस तरह से जो चीफ मिनिस्टर ने आ, kerala के चीफ मिनिस्टर ने आईटी मिनिस्ट्री भी संभाल रखी थी, वैसे ही जो चीफ मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं जिनका नाम है एस शिवशंकर साहब, वो भी एक तरह से आईटी सेक्रेटरी भी थे। आया समझ में? जो एस शिवशंकर साहब हैं जो कि प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं सीएम ऑफिस के, वो भी एक्चुअली उन्होंने आईटी सेक्रेटरी का भी काम संभाला हुआ था। और यहाँ पर ऑपोजिशन का ये इल्ज़ाम है कि जो शिवशंकर साहब हैं उन्होंने सारे नॉर्म्स को ताक पर रखते हुए swapna suresh को यहाँ पर आईटी मिनिस्ट्री की एक ऑफिस में अपॉइंटमेंट करा दी। और इसको देखते हुए यहाँ पर शिवशंकर साहब ने तुरंत एक साल की लीव मांगी और राज्य सरकार के द्वारा यहाँ पर उनको जो लीव है वो तुरंत ग्रांट कर दी गई। और इसीलिए यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि उनको एक तरह से आप डायरेक्टली देख सकते हो कि फोर्सफुली यहाँ पर आप कह सकते हैं कि उनको क्विट करना पड़ गया जो जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी का पद है। इनफैक्ट यहाँ पर जो अपोजिशन है उसका एक और इल्ज़ाम है कि जो शिवशंकर साहब हैं प्रिंसिपल सेक्रेटरी, उन्होंने जो रिक्रूटमेंट की थी swapna suresh की, यहाँ पर जो swapna suresh हैं उनका पिछला जो अगर बैकग्राउंड आप देखोगे उसमें भी यहाँ पर क्राइम ब्रांच की इंक्वायरी चल रही है, उसके बावजूद भी swapna suresh को यहाँ पर अपॉइंट किया गया है, जो कि कहीं ना कहीं डायरेक्टली दिखाता है कि जो सीएम का ऑफिस है वो इससे रिलेट करता है। अब यहाँ पर जो चीफ मिनिस्टर हैं kerala के, उनका क्या रिस्पॉन्स आया बेसिकली, तो यहाँ पर इधर साइड की भी मैं आपको स्टोरी बता दूं कि सीएम ने डायरेक्टली कहा है कि ये जो पूरा मामला है ये काफ़ी अब्सर्ड है, सिंपली इसको सीएम ऑफिस के साथ रिलेट करने की कोशिश की जा रही है। उनको इस अपॉइंटमेंट के बारे में कुछ भी मालूम नहीं था। उन्होंने सीएम सीएम ने डायरेक्टली बोला कि ये जो अपॉइंटमेंट किया गया है swapna suresh का, उसके बारे में कुछ भी इनको जानकारी नहीं थी। और यहाँ पर जो अपोजिशन इल्जाम लगा रहा है वो डायरेक्टली जो सरकार है उसकी उसकी क्लीन इमेज को यहाँ पर टार्निश करने के लिए ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। इनफैक्ट दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा केस है वो काफ़ी ज़्यादा सेंसेशनल हो चुका है kerala के अंदर। एंड इनफैक्ट यहाँ पर अपोजिशन के द्वारा डायरेक्टली इसका जो एनालॉजी है वो डायरेक्टली पिछले जो गवर्नमेंट थी kerala के अंदर सोलार स्कैम जहां पर कंट्रोवर्सी निकल कर आया था उसके साथ लिंक करने की कोशिश की जा रही है। जिस तरह से सोलार स्कैम की वजह से जो पिछली गवर्नमेंट थी और जब चीफ मिनिस्टर थे ओमन चंडी साहब, वो, वो कहीं ना कहीं चुनाव हार गए थे और इसीलिए कहीं ना कहीं इस इधर से लिंक करने की कोशिश की जा रही है। अब लास्ट में कंक्लूजन में मैं दोस्तों बता देता हूं कि ये पॉलिटिक्स वगैरह चलती रहेगी, लेकिन यहाँ पर जो गोल्ड की स्मगलिंग की जा रही है वो पिछले कुछ समय से काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई दिख रही है, क्योंकि एक सबसे बड़ा कारण है कि यहाँ पर जो गोल्ड के प्राइसेज आपने देखा होगा पिछले दो चार महीने में बहुत तेज़ी से बढ़े हैं और करीब दो वीक के अंदर, पिछले दो वीक में पंद्रह केजी से भी ज़्यादा ये गोल्ड सीज किया गया है चार्टेड फ्लाइट्स के अंदर कस्टम डिपार्टमेंट के द्वारा। ठीक है, तो ऑलरेडी ये किया जा चुका है। जहां पर kerala के अंदर अगर आप देखिए जो कोझिकोड इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहां पर सबसे ज़्यादा सी, सीज किया गया है इस तरह के गोल्ड। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग Kerala Gold Scam, यहाँ पर आपको सब कुछ जानने को मिल गया होगा। अगर आप कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप इसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहाँ पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में डायरेक्टली प्ले कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you.